दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपसे एक बड़ा कमाल का ड्रामा डिस्कस करने जा रहा हूँ। इस ड्रामा का नाम है the Spanish Tragedy. ये बड़ी फ़ेमस ट्रेजेडी है दोस्तों। इसको लिखा था Thomas Kyd ने। देखिए दोस्तों, इनका नाम Thomas Kyd नहीं है, Thomas Kyd है। देखिए दोस्तों, Thomas Kyd यूनिवर्सिटी विट्स में ज़रूर शामिल थे, लेकिन ये यूनिवर्सिटी से ट्रेंड नहीं थे। ये यूनिवर्सिटी विट्स में एकमात्र थे जो यूनिवर्सिटी से ट्रेंड नहीं थे। हम लोग इनका प्ले शुरू करते हैं। Spanish Tragedy बड़ी फ़ेमस है। कहानी शुरू होती है एक भूत से। कैसे? एक डॉन एंड्रिया नाम का स्पेनिश सिपाही था जो पुर्तगाल के साथ में लड़ाई में मारा गया। स्पेन और पुर्तगाल में लड़ाई हुई तो उस लड़ाई में वो मारा गया। और इसको मारा किसने था? पुर्तगाल के वॉयसरॉय के बेटे बेल्थजार ने। बेल्थजार नाम था उसका। उसने डॉन एंड्रिया को मार दिया। अब डॉन एंड्रिया जब मर गया तो उसकी आत्मा पहुँची नर्क में, यानी अंडरवर्ल्ड में। तो अंडरवर्ल्ड की रानी प्रोसेपाइन, उससे इसने रिक्वेस्ट की कि मुझे वापस जाना है अर्थ पर, वापस जाकर मैं बेल्थजार की मौत को देखना चाहता हूं। तो इसे वापस जाने का अप्रूवल मिल गया कि जिसने इसे मारा था ये उसकी मौत का मौत को देखना चाहता था। तो अब डॉन एंड्रिया, जो कि एक भूत है, वापस जाता है अर्थ पर और उसके साथ में एक और भूत जाता है रिवेंज नाम का नीचे। अब इस डॉन एंड्रिया की एक गर्लफ्रेंड है, बेल एम्पेरिया नाम की लड़की, जो कि डॉन एंड्रिया की डेथ से बहुत दुखी है। ये लड़की स्पेन के राजा की भतीजी है। मैं आपको एक चीज और बता देता हूं कि ये लड़की स्पेन के राजा की भतीजी है। वो आदमी जिसने डॉन एंड्रिया को मारा था, यानी कि बेल्थजार, उसको पकड़ लिया गया है। उसको स्पेनिश कोर्ट में लाया गया कैदी बनाकर। और उसको पकड़ने वाले कौन थे? ये बेल एम्पेरिया जो है, इसका भाई लोरेंजो स्पेन के राजा का भतीजा है, ठीक है ना। ये बेल एम्पेरिया का भाई है ये, और एक नाइट मार्शल है, यानी स्पेन के ऑफिशियल जज का बेटा होरेशियो। इन दोनों ने मिलकर बेल्थजार को पकड़ा, उसको कैप्चर किया और पकड़ा। लेकिन इन दोनों के बीच में बहस हो गई कि मैंने बेल्थजार बेल्थजार को पकड़ा, मैंने बेल्थजार को पकड़ा, क्योंकि इसके बदले में स्पेन के राजा इनाम देने वाले ना, तो दोनों के बीच में बहस हो गई। अब जब ये लौट के आ गए हैं तो बेल एम्पेरिया ने होरेशियो से पूछा कि बताओ एंड्रिया कैसे मारा गया, डॉन एंड्रिया कैसे मारा गया। तो वो बोला कि एंड्रिया मेरा दोस्त बहुत बहादुरी से लड़ा। होरेशियो बोला कि एंड्रिया की मौत के बाद मैंने उसकी बॉडी पर जो एक स्कार्फ था, एक स्कार्फ था, वो मैंने निकाल लिया और फैसला किया कि इस स्कार्फ को अपने दोस्त एंड्रिया के सम्मान में खुद पहनूंगा।
अब ये लड़की बेल एम्पेरिया ने नोट किया कि ये स्कार्फ वही था जो इसने अपने लवर डॉन एंड्रिया को दिया था जंग पर जाने से पहले, लड़ाई पे जाने से पहले दिया था। तो वो हॉरेशियो से क्या बोली कि तुम इस स्कार्फ को एंड्रिया और मेरे दोनों के सम्मान में पहनो। हाँ, हम ये कह सकते हैं कि बेल एम्पेरिया इंप्रेस हो गई थी हॉरेशियो से, उसे शायद हॉरेशियो से प्यार हो गया था, जिसको वो बुलाने लगी सेकंड लव। पहला प्यार तो उसका डॉन एंड्रिया था, जो कि अब नहीं था इस दुनिया में, गुजर चुका था, लेकिन अब हॉरेशियो से उसे प्यार हो गया था। अब स्पेन के राजा का दिमाग देखो, वो और बेल एम्पेरिया के फादर ने क्या किया, वो लोग सोच रहे थे कि बेल्थजार जिसको पकड़ा गया था पुर्तगाली, उसके साथ में बेल एम्पेरिया की शादी करवा देनी चाहिए ताकि स्पेन और पुर्तगाल के बीच में दोस्ती हो जाए, शांति कायम हो जाए। बेल एम्पेरिया तो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं थी ऐसे आदमी से शादी करने के लिए जिसने उसके लवर को मार दिया था। लेकिन दोस्तों, इस बेल एम्पेरिया का भाई लोरेंजो, उसने बेल्थजार से कहा कि तुम चिंता मत करो, मेरी बहन की शादी तुम्ही से होगी। अब दोस्तों क्या होता है, एक शाम ये बेल एम्पेरिया और होरेशियो, जिनका लव अफेयर अभी अभी शुरू हुआ है, ये लोग गार्डन में मिलने गए। तो किसी नौकर ने बेल्थजार और लोरेंजो को इंफॉर्मेशन दे दी कि ये दोनों मिलने गए हैं। तो दोस्तों गौर से सुनना, ये बेल्थजार और लोरेंजो वहां पर भेस बदल कर आते हैं और ये दोनों मिलकर होरेशियो को लटका देते हैं और बुरी तरह से तलवारों से उसके पेट में घुसेड़ कर बुरी तरह से मार देते हैं। बेल एम्पेरिया के सामने उन्होंने मार दिया था उसको। बेल एम्पेरिया चिल्लाने लगी, लेकिन वो लोग उसे ले गए और वहां गार्डन में होरेशियो की डेड बॉडी को लटकता हुआ छोड़ गए। अब होरेशियो के बाप यानी कि जज को जब पता चला कि उसके बेटे को इस तरह मौत के घाट उतार दिया गया है, तो वो भागता हुआ आया। दोनों माँ बाप अपने बेटे की मौत पर रोने लगे, यानी होरेशियो की माँ भी वहां पर मौजूद थी। होरेशियो के बाप ने अपने बेटे की बॉडी से वो स्कार्फ उतारा और उसके खून में भिगोकर कसम खाई कि बदला तो लूंगा, कैसे भी लूंगा, लेकिन बदला तो लूंगा जिसने भी मेरे बेटे को मारा है। तो उसकी वाइफ ने क्या बोला कि शांत रहो, बदला लेना हमारा काम नहीं, भगवान का काम है। अब दोस्तों डॉन एंड्रिया का भूत ये सारा सीन अपनी आंखों के सामने देख रहा था। उससे इंतजार नहीं हो रहा था कि कब मेरी मौत का बदला लिया जाएगा और कौन मेरी मौत का बदला लेगा। स्पेन में तो ये सब चल रहा था। अब चलते हैं पुर्तगाल। पुर्तगाल से जब लड़ाई हुई थी स्पेन की, तो उस दौरान पुर्तगाल के वॉयसरॉय का बेटा यानी बेल्थजार पकड़ा गया था। तो पुर्तगालियों ने तो ये सोच लिया था कि बेल्थजार को मार दिया गया होगा, लेकिन उस वक्त एक न्यूज आई कि बेल्थजार मरा नहीं है, बल्कि बेल्थजार जिंदा है स्पेन में। मारना तो बहुत दूर की बात है, उसकी तो शादी करवाने की प्लानिंग की जा रही है स्पेन में। यहाँ होरेशियो का फादर, येरोनिमो नाम है उसका, वो अपने बेटे की मौत पर पागल हुए जा रहा था कि मेरे बेटे होरेशियो को मार दिया गया, न जाने किसने मारा।
तब इसको मिलता है बेल एम्पीरिया का एक लेटर जो उसने खून से लिखा था। बेल एम्पीरिया ने हॉरेशियो को मारते हुए देखा था अपनी आंखों के सामने, तो उसने हॉरेशियो को मारने वाले लोरेंजो और बेल्थजार का नाम बताया। किसको? येरोनिमो को, यानी जज को। और हॉरेशियो के फादर से रिक्वेस्ट की कि आप अपने बेटे की मौत का बदला लीजिए। थोड़े वक्त बाद येरोनिमो ने, यानी कि हॉरेशियो के फादर ने, जज ने ये बात कंफर्म कर ली कि हाँ, मेरे बेटे को मारने वाले ये दोनों ही थे। वहाँ हॉरेशियो की बेचारी माँ पागल सी हो गई अपने बेटे की मौत के बाद में। एक दिन वो गई गार्डन में जहाँ पर उसके बेटे हॉरेशियो को लटका के मारा गया था और खुद भी वहाँ जाकर सुसाइड कर ली। वो तो मर गई, लेकिन लग रहा था हॉरेशियो का फादर भी पागल हुए जा रहा था। वो राजा के पास गया, जस्टिस मांगा लीगल रास्ते से, लेकिन लॉरेंजो ने उसके हर रास्ते को ब्लॉक कर दिया। लॉरेंजो ने राजा से कहा, स्पेन के राजा से कहा कि ये बुड्ढा पागल हो गया है, इसे अपने बेटे के इनाम का पैसा चाहिए, ये ऐंठना चाहता है उस पैसे को, इसलिए ये नाटक कर रहा है। अब स्पेन का राजा इस मर्डर के बारे में कुछ नहीं जानता था। उसने ये केस डिसमिस कर दिया कि बुड्ढा वाकई पागल हो गया है। अब दोस्तों, पुर्तगाल का वायसराय यानी कि बेल्थजार का फादर आता है यहाँ पर स्पेन में, स्पेन के राजा के पास में, कि बेल्थजार और बेल एम्पीरिया की शादी की जाए। अब शादियों में एक छोटा मोटा फंक्शन तो होता ही है। तो स्पेन के राजा ने हॉरेशियो के फादर से यानी येरोनिमो जज साहब से कहा कि आप एक अच्छे पोएट और प्लेराइट हो, तो एक अच्छा सा प्ले परफॉर्म किया जाए इस खुशी के मंजर पर। तो ठीक है, वो मान गया। बोला कि इस प्ले को परफॉर्म करने के लिए मुझे बेल एम्पीरिया की ज़रूरत है। बेल एम्पीरिया और हॉरेशियो के फादर ने मिलकर एक प्ले तैयार किया और रिक्वेस्ट की कि लॉरेंजो और बेल्थजार भी इस प्ले में एक छोटा सा रोल प्ले करेंगे। अब ये प्ले जो उन्होंने लिखा था, ये प्ले बताता था एक स्टोरी जिसमें एक स्पेनिश नाइट था और एक ब्यूटीफुल इटालियन वुमेन थी, दोनों के बीच में शादी होती है और कहानी की एंड में एक मर्डर होता है और एक सुसाइड होती है। अब प्ले शुरू होता है। प्ले के दौरान बेल एम्पीरिया ने बेल्थजार को चाकू मारकर उसकी हत्या कर दी और खुद को भी चाकू से मार लिया और हॉरेशियो के फादर ने लॉरेंजो को मार दिया। अब चलते प्ले के बीच में लोगों को लग रहा था कि ये प्ले चल रहा है, नाटक चल रहा है, लेकिन हॉरेशियो का फादर सामने आकर बोलता है कि ये सब सच है, सच में हमने उन दोनों को मार दिया। और ये वहां से भागकर खुद को लटकाने की कोशिश करता है, लेकिन इसको वहीं पर ऑन the spot पकड़ लिया जाता है। ये भागा इसलिए था क्योंकि इसे लग रहा था कि अगर मैं पकड़ा गया तो मुझे टॉर्चर किया जाएगा।
इसलिए ये क्या करता है, अपने ही दांतों से अपनी जीभ को चबा जाता है। उस वक्त इसको एक पेन दिया जाता है कि लिखकर बता कि बात क्या है, लेकिन ये क्या करता है, उस पेन से खुद ही को मार लेता है और बदला पूरा हो जाता है। अब इस प्ले में एक एक करके सारे मर जाते हैं और तभी इस प्ले का नाम Spanish Tragedy रखा गया है। अब ये सारा सीन डॉन एंड्रिया का भूत अपनी आंखों के सामने देख रहा था और एंड में वो भी वापस अंडरवर्ल्ड लौट जाता है जब उसे पता चलता है, जब वो देख लेता है अपनी आंखों से कि उसके मर्डरर को किस तरह मारा गया है और उसके मर्डरर को मारा था किसने, उसी की गर्लफ्रेंड बेल इम्पीरिया ने। और यहीं पर ये प्ले खत्म होता है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।